इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है Tenorshare ने। Tenorshare के वेबसाइट के ऊपर कुछ जबरदस्त हॉलीडे की डील्स चालू है एंड एक गिव अवे भी ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। हॉलीडे डील्स की लास्ट डेट है जनवरी एट 2021। प्रमोशन के पीरियड के अंदर आपको एक Free Video Editor completely इनकी तरफ से मिल रहा है। आपको बस हैशटैग शेयर करना है, फ्रेंड्स को टैग करना है उसमें एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किए गए लिंक के थ्रू अपना ईमेल सबमिट करना है Free Video Editor के लाइसेंस के लिए। इसके अलावा इनके छह सॉफ्टवेयर एक बंडल के अंदर ये लोग सेल कर रहे हैं, जिसका प्राइस है 99 यूएस डॉलर्स एंड उन सॉफ्टवेयर्स का एक्चुअल वर्थ है 689 यूएस डॉलर्स एंड इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर देखने मिल जाएगा। इस बंडल के अंदर Tenorshare का री आईबूट सॉफ्टवेयर भी इंक्लूडेड है, जो कि एक iOS system recovery का सॉफ्टवेयर है जो 150 प्लस iOS के इश्यूज को इजीली रिजॉल्व कर सकता है। और अगर आप प्रमोशन के टाइम पे कुछ भी ऑर्डर करते हो एंड इनका कैंपेन सोशल मीडिया के ऊपर शेयर करते हो एंड अपना order ID and email provide करते हो तो आप लकी हो सकते हो एंड आपको एक ऑर्डर फ्री मिल सकता है गिफ्ट के तौर पे इनके तरफ से। टर्म्स एंड कंडीशंस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने मिल जाएंगे। हाय गाइस, कैसे आप लोग? तो ये है एप्पल का ऑफिशियल magsafe wireless charger जो कि कुछ इस तरह नए iPhone 12 सीरीज के साथ मैग्नेटिकली अटैच हो जाता है। आज इसका एक छोटा सा unboxing करेंगे एंड आप लोगों को कुछ रीजंस बताऊंगा कि क्यों इसको खरीदना मतलब अपने पैसे को बर्बाद करने जैसा होगा एंड क्यों लॉन्ग रन के अंदर ये आपके फ़ोन के लिए सेफ नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं unboxing को एंड कुछ इस तरह का आपको छोटे से बॉक्स के अंदर magsafe का वायरलेस चार्जर देखने मिलेगा। टिपिकल एप्पल स्टाइल बॉक्स है, मिनिमल बॉक्स है। बॉक्स को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा designed by Apple in California and इसके अंदर आपको देखने मिलेगा अपना magsafe का वायरलेस चार्जर एंड इसके अलावा कुछ वारंटी पेपर वर्क्स आपको देखने मिलेंगे बॉक्स के अंदर, वारंटी समरीज देखने मिलेगी और कुछ आप लोग को यहाँ पे देखने मिलेगा रेगुलेटरी कंप्लायंस इंफॉर्मेशन एंड आपको सेफ्टी एंड हैंडलिंग का इंफॉर्मेशन देखने मिलेगा एंड that's it. इसके अलावा आप लोगों को बॉक्स के अंदर और कुछ भी देखने नहीं मिलेगा। तो अब बात करते हैं चार्जर के बारे में एंड ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी के मामले में आपको बिल्कुल भी ये डिसअपॉइंट नहीं करेगा। पीछे की साइड पे आपको यहाँ पे एल्यूमिनियम देखने मिलेगा और आगे की साइड पे जहाँ से चार्ज होगा आपका फ़ोन वहाँ पे आपको सॉफ्ट टच का सिलिकॉन टाइप कुछ मटेरियल देखने मिलेगा। Overall build quality and premiumness के मामले में आप इसको टॉप नॉच कह सकते हो। Typical Apple style build quality आप इसको कह सकते हो, क्योंकि एप्पल के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो बिल्कुल भी चीप मटेरियल्स के ऊपर जो है वो बेस्ड नहीं होते। एंड अगर मैग्नेटिक कनेक्शन की बात करें, मैग्नेटिक स्ट्रेंथ की बात करें तो काफ़ी एक अच्छा खासा आपको यहाँ पे इस चार्जर का मैग्नेटिक स्ट्रेंथ देखने मिलेगा। आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। ये जो है iPhone 12 Pro Max है और iPhone 12 Pro Max जो है वो एक काफ़ी भारी फ़ोन है, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा वेट है, तो मैग्नेटिक कनेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और ईजिली ये डिटैच भी नहीं होगा। अगर आपको जो है इसको डिटैच करना हो तो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे प्रेशर अप्लाई करना पड़ेगा। तो मैग्नेटिक स्ट्रेंथ के मामले में भी आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। तो अब बात करते हैं कुछ रीजंस के बारे में कि क्यों मैंने ऐसा कहा कि इसको परचेज करना मतलब अपने पैसे को बर्बाद करना हुआ। तो आइए बात करते हैं उन रीजंस के बारे में। तो सबसे पहला रीजन जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये जो बॉक्स है फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ये जो चार्जर है, इसके अंदर आपको कोई भी टाइप का चार्जिंग एडेप्टर देखने नहीं मिलता।
आप लोगों को अलग से ये 20 वॉट का चार्जिंग एडेप्टर खरीदना पड़ेगा इस चार्जर के थ्रू अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए। ये जो 20 वॉट का चार्जिंग एडेप्टर है एप्पल अपनी वेबसाइट पे 1900 रुपीज़ का सेल कर रहा है। मतलब चार्जर 4500 रुपीज़ का और 2000 रुपये का चार्जिंग एडेप्टर एक्स्ट्रा, मतलब आपको ओवरऑल जो वायरलेस चार्जर का पैकेज पड़ेगा वो पड़ेगा 6500 रुपीज़ का, जो कि इसको काफ़ी एक महंगा चार्जर बनाता है। अब बात करते हैं गाइस सेकंड रीजन के बारे में, जो कि हो गया कन्वीनियंस। अभी वायरलेस चार्जर लोग क्यों परचेस करते हैं? वायरलेस चार्जर लोग परचेस करते हैं कन्वीनियंस के लिए। जैसे कि मेरे पास में ये एक ची कंपैटिबल का वायरलेस चार्जर है, इसको कुछ इस तरह टेबल पे मैंने रखा है। जब कभी मुझे फ़ोन को चार्ज करना है मैं कुछ इस तरह इसके ऊपर रख दूंगा, मेरा फ़ोन जो है वो चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। और जब कभी मुझे अपने फ़ोन को यूज़ करना है मैं कुछ इस तरह फ़ोन को उठाऊंगा और फ़ोन को जो है मैं ईजिली यूज़ कर पाऊँगा। तो ये एक्चुअल में मेन कॉन्सेप्ट है वायरलेस चार्जर का। इसको भी चार्ज करने के लिए आपको एक केबल की ज़रूरत है और एक एडेप्टर की ज़रूरत है, लेकिन ये एक बेस है, एक स्ट्रॉन्ग बेस है जो कि आपके टेबल के ऊपर पड़ा होता है, जो कि आपको एक अच्छा खासा कन्वीनियंस प्रोवाइड करता है। और ये जो magsafe का जो वायरलेस चार्जर है उसको यूज़ करने के लिए आपको दो हाथों की ज़रूरत पड़ती है। मतलब टेबल पे ये पड़ा होगा, आप लोग जाकर सीधा इसको रख दोगे, ये अटैच हो जाएगा, लेकिन इसको डिटैच करने के लिए आपको दो हाथों की ज़रूरत पड़ेगी। मतलब ऐसा नहीं है कि आप फ़ोन को उठाओगे ये डिटैच ऑटोमेटिकली हो जाएगा, आपको दूसरे हाथ की ज़रूरत पड़ेगी इसको डिटैच करने के लिए। और अगर आपको दूसरे हाथ की ज़रूरत पड़ती है तो इसको अटैच एंड डिटैच करने में और जो लाइटनिंग पोर्ट है उसको अटैच एंड डिटैच करने में फिर क्या फ़र्क रह जाता है। मतलब अगर हम लोग डायरेक्टली चाहे तो जो है ट्वेंटी वोल्ट का जो एडाप्टर है उसे चार्ज कर सकते हैं, इससे फिर चार्ज करने का क्या मतलब हुआ। अब बात करते हैं गाइस तीसरे रीज़न के बारे में, और तीसरा रीज़न है कि ये जो है आपके फ़ोन को नुकसान पहुंचा सकता है। कैसे नुकसान पहुंचा सकता है? मतलब जैसे ये मैग्नेटिकली अटैच हो जाएगा, मैंने इस चार्जर को जैसे ही अनबॉक्स किया, कुछ देर जस्ट अपने फ़ोन को चार्ज किया और कुछ ही टाइम के अंदर मुझे जो है सर्कुलर रिंग्स अपने फ़ोन के ऊपर देखने मिल गई। मतलब अगर आप एक ऐसे पर्सन हो जो कि अपने फ़ोन को विदाउट केस यूज़ करना चाहते हो तो आपके लिए ये चार्जर बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। मतलब कुछ टाइम के अंदर इसने सर्कुलर रिंग्स लगा दी, इसको जो है मैंने ईजिली रब करके निकाल दिया, लेकिन लॉन्ग टाइम के लिए ओवर टाइम अगर आप इसको यूज़ करोगे तो ये जो रिंग्स है वो परमानेंट हो सकती है और काफ़ी ज़्यादा स्क्रैचेस जो है आपके फ़ोन के ऊपर लग सकते हैं अगर आप इस चार्जर को विदाउट केस यूज़ करते हो तो। इसी के साथ आते हैं गाइस हमारे चौथे रीज़न के ऊपर, जो कि है अगर आप अपने फ़ोन को केस के साथ भी यूज़ करते हो और इसके बाद अगर आप लोग magsafe का वायरलेस चार्जर यूज़ करते हो अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, तो बेसिकली ये केस के ऊपर भी सर्कुलर मार्क्स लगा देगा। ओवर टाइम आपका जो केस है उसके ऊपर भी आपको सर्कुलर मार्क्स देखने मिल जाएंगे। अगर आप एप्पल की तरफ से सिलिकॉन केस यूज़ करते हो, या तो अगर आप एप्पल की तरफ से लेदर केस यूज़ करते हो, या तो आप कोई भी ब्रांड का लेदर केस या तो सिलिकॉन केस यूज़ करते हो, या तो ट्रांसपेरेंट केस भी यूज़ करते हो, तो केस के ऊपर भी ओवर टाइम आपको मार्क्स देखने मिल जाएंगे और कुछ लोगों के लिए ये काफ़ी एक अनोइंग चीज़ हो सकती है। अब गाइस आते हैं हमारे फिफ्थ रीज़न के ऊपर, जो कि ये जो चार्जर है काफ़ी ज़्यादा वार्म हो जाता है। चार्जर इटसेल्फ, फ़ोन की तो मैं बात ही नहीं कर रहा, चार्जर खुद बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। इसका जो टेम्परेचर मैंने कंटिन्यूसली मॉनिटर किया है चार्जिंग करने के टाइम पे, और चार्जिंग करने के टाइम पे ये बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। अप्रॉक्सीमेटली 38 टू 40 डिग्रीज के आसपास विंटर सीजन के अंदर, मैं जहाँ पे रहता हूँ वहाँ पे 20-22 डिग्रीज के आसपास का टेम्परेचर होता है, और रात को विंटर सीजन के अंदर ये चार्जर 38-40 डिग्रीज के आसपास गर्म हो जाता है। तो आप लोग सोच सकते हो कि समर सीजन के अंदर जो है ये चार्जर कितना और ज़्यादा गर्म हो सकता है। और इसी के साथ आएंगे हमारे सिक्स्थ रीजन के ऊपर कि ये चार्जर जो है वो खुद तो गर्म होता है, लेकिन आपके फ़ोन को भी ये बहुत ज़्यादा वार्म कर देता है। जितना मैंने इसका जो टेम्परेचर मेजर किया है फ़ोन का कंटिन्यूसली चार्जिंग करने के टाइम पे, चार्जर खुद 38-40 डिग्रीज के आसपास गर्म होता है और उसी के साथ साथ आपका जो फ़ोन है वो भी 38-40 डिग्रीज के आसपास उसका सरफेस टेम्परेचर आपको देखने मिल जाएगा। अगर आप लोग जो है 20 वॉट के एडेप्टर के साथ अपने आईफोन को फास्ट चार्ज करते हो तो आपको 38-39 डिग्रीज के आसपास का सरफेस टेम्परेचर देखने मिलेगा। लेकिन ये जो फास्ट चार्जर है वो कुछ ही टाइम आपके फ़ोन को फास्ट चार्ज करता है और 60-70% के आसपास आने के बाद ये जो फास्ट चार्जर है वो स्लो हो जाता है और आपका जो फ़ोन का सरफेस टेम्परेचर है वो आपको गिरता हुआ देखने मिलता है। लेकिन इसके साथ ऐसा नहीं है, ये जो चार्जर है वो कंटिन्यूसली आपके फ़ोन को गर्म रखेगा, 80% तक चार्ज होने तक ये फ़ोन को गर्म रखेगा। उसके बाद जो है ये खुद भी ठंडा पड़ेगा और फ़ोन भी ठंडा पड़ेगा। लेकिन ये चार्जर जो है वो काफ़ी एक स्लो चार्जर भी है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये चार्जर एक फास्ट चार्जर है। 15 वॉट का जो एप्पल यहाँ पे मैक्स आउटपुट स्पीड क्लेम कर रहा है वो एकदम पीक पे होता है, मतलब जब आपका फ़ोन 10-15% पे होगा तो इसको थोड़ी देर ये फास्ट चार्ज करेगा, लेकिन ओवरऑल लॉन्ग रन के अंदर ये जो है आपके फ़ोन को स्लो ही चार्ज करेगा। इसका जितना मैंने चार्जिंग स्पीड मेजर किया है 15% पे मैंने अपने फ़ोन को चार्ज करने रखा था, iPhone 12 को, ये वाला आईफोन को नहीं, तो 15% से 22% पे ले गया 10 मिनट के अंदर, और फिर 33 या 34% पे ले गया 20 मिनट के अंदर, और 2 घंटे लगे इसको 80% पे फ़ोन को ले जाने के लिए, और ओवरऑल 4 घंटे लगे इसको फ़ोन को फुल चार्ज करने के लिए। मतलब आप लोग ये न, ये मत सोचना कि ये जो चार्जर है वो बहुत ज़्यादा एक फास्ट वायरलेस चार्जर है। हाँ, ये मैग्नेटिकली आपके फ़ोन के साथ अटैच हो जाता है, आपको एफिशिएंसी प्रोवाइड करता है, और अगर आप सुबह उठोगे तो आपका जो फ़ोन है वो फुल चार्ज रहेगा। मतलब नॉर्मल ची कंपेटेबल वायरलेस चार्जर के साथ कभी कभार क्या होता है कि हम लोगों ने ये जो ची कंपेटेबल चार्जर है इसके ऊपर फ़ोन रख दिया और कभी कभार परफेक्ट अलाइनमेंट ना होने की रीज़न से ये जो चार्जर है वो चार्ज नहीं करता। तो ये प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नहीं आएंगी, लेकिन स्पीड के मामले में ये आपको बिल्कुल भी मतलब ये ची कंपेटेबल से बहुत ज़्यादा कुछ स्पीड प्रोवाइड नहीं करेगा। पीक पे 15 वॉट पे जाएगा, लेकिन ओवरऑल ये 7-8 वॉट पे ही फ़ोन को चार्ज कर रहा होता है। और इसी के साथ साथ आते हैं हमारे अगले रीज़न पे कि अगर आप लोग iPhone 12 के अलावा कोई और फ़ोन यूज़ करते हो, कोई अगर और आईफोन यूज़ करते हो, कोई एंड्रॉयड का फ़ोन यूज़ करते हो, या तो अगर आप अपने एयरपॉड्स वगैरह यूज़ करते हो, तो ये जो है और भी स्लो चार्ज करेगा। मतलब iPhone 12 को ये 4 घंटे में अगर फुल चार्ज करता है तो iPhone 11 हो गया, आईफोन XR हो गया और कोई भी आईफोन हो गया जिसके अंदर पीछे सर्कुलर मैग्नेट्स नहीं है, उस फोन को ये पाँच से छः घंटे लगा देगा फुल चार्ज करने के लिए। तो इसी के साथ गाइस आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट रीजन के ऊपर, और ये जो मैं आप लोगों को रीजन बताने वाला हूँ वो शायद फ्यूचर अपडेट्स के अंदर एप्पल जो है इसको सॉल्व कर दे। ये रीजन क्या है एग्जैक्टली? तो magsafe से अगर आप अपना आईफोन को चार्ज करते हो तो आईफोन का जो लॉक का जो साउंड है वो एकदम वियर्ड सा हो जाता है, एकदम चेंज टाइप का हो जाता है। जब तक कि मैं अपने फ़ोन को रीस्टार्ट नहीं करता, मेरा जो लॉक का साउंड है वो चेंज ही रहता है और काफ़ी टाइम पे ये मुझे बहुत ज़्यादा अनॉय भी करता है। तो ये थे गाइस इस चार्जर के सारे डिसएडवांटेजेस। अभी एडवांटेजेस के बारे में बात करें, अगर प्रोस के बारे में बात करें तो बिल्ड क्वालिटी एंड प्रीमियमनेस के अलावा मुझे इस चार्जर के और कोई भी एडवांटेजेस ऐसे नहीं लगे जिसके वजह से मैं आपको ये जो चार्जर है उसको रिकमेंड कर सकूं, क्योंकि ये चार्जर ऑलरेडी 4500 रुपीज़ का है। इसके ऊपर आपको ऑलरेडी एक और दो हज़ार रुपये का चार्जर लेना पड़ता है, मतलब ओवरऑल जो आपको पैकेज पड़ेगा वो पड़ेगा सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, जो कि मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता। बिल्कुल भी ये चार्जर इतना वर्थ नहीं है। कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है एंड फ्यूचर में शायद एप्पल इसके ऊपर और ज़्यादा एक्सेसरी वगैरह कुछ अच्छी से डेवलप कर सकता है जिसको हम लोग कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मुझे इस चार्जर के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं लगा जिसकी वजह से ये चार्जर जो है मैं आप लोगों को रिकमेंड कर सकूँ। इसके अलावा मैंने एक और चार्जर परचेस किया है जो कि है magsafe का ही चार्जर, लेकिन थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरर के तरफ से। अगर आप लोगों को नहीं पता तो जिस तरह एमएफआई का लाइसेंस एप्पल देता है दूसरे मैन्युफैक्चरर्स को हार्डवेयर प्रोड्यूस करने के लिए, इसी तरह magsafe, magsafe का जो लाइसेंस है वो भी एप्पल दूसरे मैन्युफैक्चरर्स को दे रहा है ताकि वो लोग अपने थर्ड पार्टी एक्सेसरी वगैरह डेवलप कर सके। इसी तरह मैंने ये चार्जर परचेस किया, ये कुछ नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ का चार्जर है और ये जो चार्जर है मैंने RAEGR की तरफ से परचेस किया। तो इसको मैं टेस्ट कर रहा हूँ और इसका जो फीडबैक है आप लोगों को चैनल पर इसी वीक देखने मिल जाएगा। तो ये था गाइस आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर चैनल पे नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना और जो बेल वाला आइकन है उसको प्रेस कर देना नोटिफिकेशंस के लिए। Thank you.